नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जब से Adani group की ओर से यह ऐलान किया गया है कि NDTV के शेयर को उनतीस फीसदी तक जो शेयर है वो Adani group ने खरीद लिया है, इसके बाद से ही लगातार सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही थी, जहां एक ओर लोग इसको लेकर के सराहते हुए नजर आए थे और Ravish Kumar को घेरते हुए नजर आए थे, तो इन सब के बीच में आप कांग्रेस पार्टी भी बौखलाई हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी के नेता जयराम रमेश, कपिल सिब्बल और गौरव वल्लभ जैसे तमाम नेताओं ने इसको लेकर के ट्वीट किया। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि Modi सरकार खासकर अपने दोस्तों को फायदा पहुंचाने का काम कर रही है और इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरीके से अब मीडिया संस्थान का निजीकरण हो रहा है उससे लोकतंत्र को खतरा हो सकता है। आपको बता दें कि अगर हम बात NDTV की करते हैं या फिर पत्रकार Ravish Kumar की करते हैं तो एक विशेष वर्ग धारा को लेकर के, एक विशेष वर्ग को लेकर के ही खबरें दिखाने की कोशिश करते थे। कोई भी मीडिया अगर किसी खबर को दिखाती है तो वो दोनों पक्षों को दिखाने की पूरी कोशिश करती है। सत्ता पक्ष की भी खबरें दिखाई जाती है तो इसी के साथ ही विपक्ष की भी खबरें दिखाई देती है। लेकिन अगर हम NDTV की बात करें तो 2014 से लगातार NDTV सिर्फ और सिर्फ विपक्ष की ही खबरें दिखा रहा है और इसी के साथ ही सत्ता पक्ष को लेकर के गलत मतभेद लोगों को बताने की कोशिश भी करता हुआ नजर आ रहा है, ऐसा लोगों का सोशल मीडिया में कहना है। इसी के साथ ही जिस तरीके से देखा जा रहा है, जहां कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश ने ट्वीट करके जो बातें कही हैं उसको लेकर भी लोग इस पर प्रतिक्रिया देते हुए नजर आ रहे हैं। इसी के साथ ही लोगों ने Ravish Kumar के पुराने बयानों को दोहराते हुए ये कहा है कि किसी समय में Ravish Kumar ने ये कहा था कि टीवी बंद कर देनी चाहिए। इसी के साथ ही Ravish Kumar ने ये कहा था कि तमाम जो मीडिया संस्थान हैं वो कहीं ना कहीं बिक चुकी है और इसी के साथ ही उन्होंने कहा था कि अगर मुझे इस तरीके से काम करना हुआ तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। जब Adani group की ओर से इस बात का ऐलान किया गया कि NDTV के उनतीस परसेंट शेयर्स को खरीद लिया गया है Adani group के द्वारा, तब लोगों ने ये पूछा Ravish Kumar से कि क्या अब वो Adani group के अधीन काम करना चाहेंगे या फिर इस्तीफा दे देंगे। लेकिन देखने को मिला कि Ravish Kumar ने सीधे तौर पर कहा कि वो इस्तीफा नहीं देंगे बल्कि इसमें काम करते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि लगातार NDTV जो है वो उसकी रेटिंग भी नीचे जा रही थी। जहां अगर सोशल मीडिया की बात करें तो आज के ज़माने में सोशल मीडिया, Twitter जैसे तमाम ऐसे संसाधन हैं, यूट्यूब चैनल्स हैं जहां पर लोग जो है तमाम तरीके की खबरें देखते हैं, तमाम पक्ष की खबरें देखते हैं और इससे लोगों को ये अंदाज़ा बहुत लग जाता है कि आखिर कौन से चैनल ने किस तरीके से किस पार्टी को प्रेजेंट करने की कोशिश की है। और इसी के साथ ही अगर NDTV की बात करें तो लोगों ने ये कहा है, ज़्यादातर लोगों ने, कि NDTV सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पार्टी पे ज़्यादा फोकस करती है, उनकी खबरों को ज़्यादा चलाने की कोशिश करती है, चाहे फिर वो किसी भी मामले में हो। वो सत्ता पक्ष के बयानों को, सत्ता पक्ष के नेताओं के द्वारा दिए गए जो बयान होते हैं उनको बहुत ही कम दिखाती है, ऐसा भी लोगों का कहना रहा है। आपको बता दें, कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने ट्वीट कर कहा कि प्रधानमंत्री के खास दोस्त की अत्याधिक ऋणी कंपनी द्वारा एक प्रसिद्ध टीवी न्यूज नेटवर्क के द्वेषपूर्ण अधिग्रहण की खबर आर्थिक और राजनीतिक ताकत का केंद्रीयकरण है। साथ ही उन्होंने कहा कि ये स्वतंत्र मीडिया को नियंत्रित करने और दबाने के लिए उठाया गया बेशर्मी भरा कदम है। आपको बता दें कि जहां NDTV के शेयर्स को खरीदने की बात सामने आ रही है, तो वहीं ये भी कहा जा रहा है कि Adani group से NDTV ने कर्ज ले रखा था, जिसके बाद Adani group ने NDTV के 29% शेयर को खरीद लिया है। आपको बता दें कि विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, जिसके माध्यम से अडानी मीडिया वेंचर्स लिमिटेड समूह के प्रमुख Adani Enterprises लिमिटेड के तहत मीडिया शाखा ने NDTV के ऋण को इक्वलिटी के परिवर्तित किया। इसके पहले कॉम्पिटिटर अरबपति मुकेश अंबानी से जुड़ा हुआ था। जयराम रमेश ने आगे ये भी ट्वीट कर कहा कि रहस्यमय बात यह है कि कैसे हमारे दो में से के द्वारा दिए गए ऋण का उपयोग दोनों ने दूसरे सदस्य द्वारा टेलीविजन नेटवर्क के शत्रुतापूर्ण अधिग्रहण को ट्रिगर करने के लिए एक हथियार के रूप में किया जाता है। विडंबना यह है कि इसमें विश्व प्रधान नाम का एक संगठन शामिल है। वहीं राज्यसभा सदस्य और वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने कहा कि स्वतंत्र पत्रकारिता का लगभग अंतिम गढ़ बिजनेस ने ले लिया है। आपको बता दें कि इसके पहले मंगलवार यानी कि 23 अगस्त को Adani group ने मीडिया कंपनी ने 23 अगस्त को न्यू Delhi टेलीविजन लिमिटेड यानी कि NDTV की उनतीस दशमलव अठारह फीसदी हिस्सेदारी खरीदने का ऐलान किया। ये हिस्सेदारी अभी अप्रत्यक्ष रूप से खरीदी गई है। Adani समूह की कंपनी ने उस कंपनी से ये हिस्सेदारी ली है जिसके पास NDTV के शेयर थे। अब Adani समूह सीधे तौर पर NDTV में 26 फीसदी हिस्सेदारी भी रखेगा। इसके बाद कंपनी में 55 फीसदी से ज्यादा हिस्सेदारी Gautam Adani की कंपनी की हो जाएगी। बता दें, NDTV पर नियंत्रण पाने के लिए Adani के आश्चर्यजनक कदम में मीडिया परिदृश्य को बदलने की क्षमता है। Adani समूह ने प्रेस रिलीज जारी कर बताया कि उसने 114 करोड़ रुपए में विश्व प्रधान कमर्शियल प्राइवेट लिमिटेड को खरीद लिया है। इसी कंपनी के पास NDTV के शेयर होल्डिंग कंपनी आरआरपीआर की हिस्सेदारी थी, जिसे उसने Adani group की media company Adani media network limited के हवाले कर दिया है। इसके साथ ही भारत के सबसे बड़े कारोबारी ग्रुप Adani Enterprises लिमिटेड ने मीडिया जगत में भी एंट्री कर ली है। आपको बता दें कि NDTV इस समय में तीन News चैनलों के साथ डिजिटल मीडिया का सशक्त प्लेटफॉर्म भी चला रहा है। इसी के साथ ही जिस तरीके से कांग्रेस के तमाम नेताओं की जो प्रतिक्रिया आ रही है, उससे एक बात जो है वो साफ तौर पर दिखाई जा रही है कि अगर Adani group ने पूरे तरीके से ओवरटेक कर लिया NDTV पर तो उनकी खबरें कौन दिखाएगा, और जो ज़्यादातर फेवर करते हैं Ravish Kumar कांग्रेस पार्टी का या फिर राहुल गांधी का, तो उसको लेकर भी कांग्रेस पार्टी के नेताओं को चिंता सताने लगी है, ऐसा भी लोगों का सोशल मीडिया पर कहना है। इसी के साथ ही जिस तरीके से देखा जा रहा है तो कहा जा रहा है कि विश्व प्रधान जो कंपनी थी उन्होंने दरअसल NDTV को कर्ज दिया था और इस कर्ज का भुगतान Adani group के द्वारा किया गया, जिसके बाद 29% जो शेयर है NDTV के वो Adani group के द्वारा खरीद लिए गए हैं। इसी के साथ ही अब जहां Adani group तमाम तरीके की बिजनेस चला रही थी कोल और पेट्रोल को लेकर के, तो इसी के साथ ही अब Adani group मीडिया जगत में भी एंट्री कर चुकी है। और इसी के साथ ही कांग्रेस पार्टी जो है बार-बार modi government को इस पर निशाना बना रही है और कह रही है कि modi government की वजह से तमाम बिजनेसमैन जो हैं लगातार आगे बढ़ रहे हैं, चाहे फिर वो Gautam Adani हो या फिर मुकेश अंबानी हो। उनका सीधे तौर पर कहना है कि Modi सरकार जो है अपने दोस्तों का फेवर कर रही है और उनको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है। यानी कि सीधे तौर पर यह कहना गलत नहीं होगा कि कांग्रेस पार्टी को अपने ही देश के जो बिजनेसमैन हैं उनका इस कदर बढ़ना और विश्व स्तर पर नाम कमाना उनको पसंद नहीं आ रहा है। आपको बता दें कि हाल ही में देखा गया था मुकेश अंबानी जो हैं वो अमीर आदमियों की कैटेगरी में शामिल हुए थे, उनके लिस्ट जारी की गई थी जिसमें कि वो नौवें स्थान पर हैं। इसको लेकर भी जो है कांग्रेस पार्टी और तमाम जो विपक्षी दल हैं उनकी ओर से लगातार कहा जा रहा है कि modi government बिजनेसमैन लोगों को सपोर्ट करती हुई नजर आ रही है। और इसी के साथ ही जिस तरीके से NDTV को लेकर के जो बेचैनी, जो परेशानी कांग्रेस पार्टी की दिखाई दे रही है, उसे साफ जाहिर हो रहा है कि जिस तरीके की खबरें NDTV दिखाया करती थी, कांग्रेस पार्टी को फेवर करती थी, तो उससे ये चिंता साफ-साफ जाहिर होना बनता है। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे Comment सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।